Hello students, welcome to my channel. तो आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 16, ठीक है, इससे पहले हमने क्वेश्चन नंबर 15 तक कंप्लीट किया था लगभग। तो आज हमारा क्वेश्चन नंबर 16 रहेगा आपकी बुक्स का, और ये कंप्लीट करेंगे salary income से। ओके, अब ध्यान से पहले क्वेश्चन पढ़ो और उसको आपने अगर जितने भी रूल्स याद किए उस सारे रूल्स को एक एक करके अप्लाई करो। ओके, तो देखिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को और धीरे धीरे एक एक जो रूल्स है वो अप्लाई करना है। श्री महेश भाई नानावटी करके कोई आदमी है, is a managing directors of Mumbai company. Okay, तो वो मुंबई में कंपनी के अंदर मैनेजिंग डायरेक्टर है, that means के he is a specific employ, he is specific employ, because मैंने आपको बोला भी था कि अगर किसी किसी व्यक्ति की इनकम अगर 50,000 साल की, हाँ साल की 50,000 से ज़्यादा होती है तो that means it is he is a specific employ, और मैनेजिंग डायरेक्टर है तो भी स्पेसिफिक एम्प्लॉय हो जाता है, मैनेजर, ठीक है, ये सब उसमें आता था। और बाकी भी मैंने आपको बहुत कुछ बताया था उसके रिलेटेड। अब यहाँ पर बोला है कि detail of the financial year 2019-20 and computed taxable salary for the assessment year 2020 and 21 and investment under section 80C। अच्छा, अब देखो हमारी जो VNSGU है, साउथ गुजरात यूनिवर्सिटी की जो आपको पेपर आते उसमें सिलेबस के अंदर इसको कवर नहीं करते हमारी यूनिवर्सिटी, ठीक है। आपको बुक्स के अंदर लिखा भी होगा, लेकिन क्वेश्चन है तो अगर ये क्वेश्चन पूछेंगे तो आपको ये नहीं पूछेंगे, ठीक है, लेकिन हमारे नॉलेज पर्पस के लिए हम इस क्वेश्चन में इसको भी कर लेंगे, ठीक है। वैसे ही आपके सिलेबस में है नहीं, मतलब आपका जो सिलेबस है उसमें डिडक्शन अवेलेबल नहीं है, लेकिन 80C की जो थियरी है वो आपको पढ़नी है, और 80C के रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो हमारी यूनिवर्सिटी कभी पूछी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसके बारे में पहले बाद में बात करेंगे, पहले क्वेश्चन सॉल्व करें। देखो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर बेसिक सैलरी, मतलब सीधा सीधा दे रखा है कि इस आदमी की साल की सैलरी है 3,50,000। मतलब यहाँ पर आपको इस तरीके से एक कंप्यूटेशन बनाना है और यहाँ पर लिखना है पहले नंबर पर बेसिक सैलरी, ठीक है, क्या लिखना है, बेसिक सैलरी। एक सेकेंड, कितनी बेसिक सैलरी है, 3,50,000 रुपीज उसकी बेसिक सैलरी।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो क्वेश्चन में क्या लिखा है आगे, dearness allowance is 20% of basic salary. चलो, तो आपकी बेसिक सैलरी कितनी थी उसका 20% करना है। डियरनेस अलाउंसेस 3,50,000 की सैलरी का 20%, तो 350 का 20% मतलब 70,000। 70,000 आपको सैलरी के ऊपर, सैलरी तो मिल ही रही, सैलरी के ऊपर आपको डियरनेस अलाउंसेस का भी पैसा मिल रहा है कंपनी के पास से, जहां पर ये जॉब कर रहा है कंपनी मुंबई में। कमीशन 1250 पर मंथ है, महीने का है 1250। कमीशन 1250 पर मंथ का है, तो डेट मीन्स कि हमको 12 करना पड़ेगा। कितना आने वाला है साल का कमीशन? 15,000। आगे बढ़ते, बोनस 10,000, बोनस 10,000, और ये हम यहां पर लिख देंगे फोर्थ बोनस। अच्छा, यहां पर किसी को ये डाउट आया कि इधर 12 नहीं किया? भाई हर, हर महीने कौन बोनस देता है? आप देते हो तो फिर मुझे रख लो। हेल्पर अलाउंसेस, हेल्पर अलाउंसेस में देखो क्या है, हेल्पर अलाउंसेस में क्या रूल्स था पहले देखो, समझो उसको जाके देखो आपकी बुक्स में, मैंने आगे पढ़ाया हुआ है कि हेल्पर अलाउंसेस में क्या है। हेल्पर अलाउंसेस जो होता है वो कंपनी जो देती है उसमें क्या, मतलब क्या सीन था उसमें कि अगर कंपनी ने आपको एक हेल्पर, मतलब जो पर्सनल असिस्टेंट होता है ना, उसको रखने के लिए आपको अलाउंस, अलाउंसेस दिया है, हेल्पर अलाउंसेस, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, तो हेल्पर अलाउंसेस का पैसा कितना मिला पहले 12,000। एक सेकेंड, यहाँ पर पहले वो लिख देता हूँ, हेल्पर अलाउंसेस, ओके, 12,000 का हेल्पर अलाउंसेस मिल रहा है। क्या करना चाहिए आपको? आपको पता है इसमें नियम क्या है। हेल्पर अलाउंसेस में नियम ये है कि अगर आपको अलाउंसेस मिल रहा है तो उसमें से कुछ अमाउंट लेस होगी, लेकिन पता है यहां पर क्या लेस होता है, यहां पर एग्जेम्पशन मिलता है हेल्पर अलाउंसेस में।
लेकिन कितना एग्जेम्पशन मिलता है? आपने कितना अमाउंट हेल्पर के पीछे स्पेंड किया वो, मतलब कितना हेल्पर को पैसा दिया वो। अब क्वेश्चन पढ़ोगे ना तो कहीं पर भी क्वेश्चन में ये नहीं लिखा है, लिखा है कि क्वेश्चन में कहीं पर भी ऊपर से नीचे तक पढ़ लो, कहीं पर भी ऐसा लिखा है कि हेल्पर को मतलब बारह हजार आपको अलाउंसेस मिला, उसमें से आपने हेल्पर को कितना दिया, नहीं दिया। तो यहां पर हम एज्यूम करेंगे, assume that all amount utilize for helper, मतलब जितने भी आपको हेल्पर अलाउंसेस मिला वो सारा का सारा यूटिलाइज हो गया। हम ऐसा मान के यहां पर क्वेश्चन के अंदर बारह हजार का एग्जेम्पशन ले लेंगे। ओके, और आपको यही मानना है कि बारह हजार जो हेल्पर अलाउंसेस मिला था वो पूरा खर्च हो गया। अगर आपको बोला होता क्वेश्चन के अंदर के eleven thousand spent for the helper, तो आप इलेवन थाउजेंड लेस करते तो बाहर आ जाता अमाउंट एक हजार। अगर आपने दस हजार एक्सपेंस किए होगे तो आप माइनस करते दस हजार, बाहर आ जाता अब दो हजार। अगर आपने पंद्रह हजार एक्सपेंस किया होता रियल में तो आप पंद्रह हजार माइनस नहीं करोगे तो, तो फिर बारह ही माइनस करोगे। ज्यादा खर्चा किया तो फिर वो नहीं देखना है। मतलब बारह हजार से ज्यादा एक्सपेंस किया तो आप माइनस नहीं करोगे, बारह ही माइनस करके आओगे। हाँ, अगर कुछ नहीं बोला है तो समझ जाने का हमने जितना अलाउंसेस लिया है उतना सारा का सारा यूज कर ही दिया होगा। ठीक है, ऐसे दो मैंने आपको पांच एक्सपेंसेस ऐसे मतलब पांच अलाउंसेस ऐसे बताए थे जहां पर आपको एक्चुअल अमाउंट कितनी स्पेंड की है वो देखना है। एक तो हेल्पर, एक यूनिफॉर्म, ज्यादा से ज्यादा हेल्पर यूनिफॉर्म ज्यादा पूछते हैं। ठीक है, फिर एक है आपको आ, वो कौन सा रिसर्च अलाउंसेस था। ठीक है, तो मैंने आपको पांच अलाउंसेस की एक लिस्ट बनाई थी, वो लिस्ट आपको याद रखनी है कि helper allowances, research, academic research allowances, फिर आपको यूनिफॉर्म अलाउंसेस, ये सब अलाउंसेस में क्या होता है कि आपने जितना एक्सपेंस किया उतना माइनस करना है। अगर आपको एक्सपेंस की अमाउंट नहीं दे रखी है क्वेश्चन के अंदर तो समझ लोगे कि पूरा खर्चा हो गया, आपके पास कुछ भी पैसा बचा ही नहीं है। सीटी कंपेंसेटरी अलाउंसेस टेन थाउजेंड, ये फुल्ली टैक्सेबल है। सीटी कंपेंसेटरी अलाउंसेस फुल्ली टैक्सेबल है, मतलब सीटी कंपेंसेटरी अलाउंसेस टेन थाउजेंड मिला, पूरा टेन थाउजेंड टैक्सेबल।
House rent allowances, okay, 84,000 yearly, और एक्चुअल में कितना स्पेंड किया, 7,000 पर मंथ का रेंट पे कर रहा था। अब यहाँ पर आपको काम करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको काम करना पड़ेगा हाउस रेंट अलाउंस कितना एग्जेप्शन मिलना चाहिए, तो उसका रूल्स पता होना चाहिए कि सर पहले नंबर पे क्या रूल्स था। तो पहले नंबर पे सर रूल्स था कि actual house rent allowances, okay, actual house rent allowances. दूसरे नंबर पे रूल था actual rent paid minus ten percent of salary, okay. और तीसरा रूल था 40% या तो 50%, ठीक है, ऑफ सैलरी। अब 40 कब लेना है, 50 कब लेना है, तो मैंने बोला था डीएमसी के, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई एंड कोलकाता, ठीक है, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता के लिए आपको 50% देखना है। मतलब 50% कब करोगे आप, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई एंड कोलकाता जैसी अगर सिटी होती है तो वहाँ पर आपको 50% करना। और यहाँ पर हमारे पास मुंबई था, क्वेश्चन के स्टार्टिंग में ही पढ़ के देखो मुंबई था। अब ये सब चीज़ों पे अगर आपने ध्यान नहीं दिया होगा तो फिर आप गलती करोगे, ओके। अब देखो यहाँ पर actual house rent allowances company से कितना मिल रहा है, 84,000 मिल रहा है, 84,000 मिल रहा है। तो एक्चुअल में उसको 84,000 मिला, ठीक है। उसने एक्चुअल में रेंट कितना पे किया, तो 7,000 रेंट पे किया था 12 महीने का, तो 7,000 महीने का था, तो 12 महीने का उसने 84,000 ही रेंट पे कर दिया। और यहाँ पर 10% ऑफ सैलरी करनी है, लेकिन आपको पता है सैलरी का मतलब यहाँ पर कुछ और होता है। सैलरी का मतलब यहाँ पर होता है एक तो बेसिक सैलरी, एक तो डियरनेस अलाउंसेस, लेकिन यहाँ पर डियरनेस अलाउंसेस तभी होता है जब रिटायरमेंट का पार्ट हो, ओके, रिटायरमेंट का पार्ट हो। और यहाँ पर होना चाहिए कमीशन। और एक चीज याद रखना, यहाँ पर जो कमीशन होना चाहिए ना वो on base of, on base of turnover, on base of sales होना चाहिए, मतलब टर्नओवर पे। फिक्स कमीशन कंसीडर नहीं करेंगे यहाँ पर, ध्यान रखना। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ फिक्स्ड commission not consider. Okay, ये चीज एक याद रखना है। चलो तो टोटल करते हैं। आपके पास सैलरी मिली थी आपको पाँच तीन लाख पचास हजार, डीएनएस अलाउंस सेवेंटी थाउजेंड मिला था, लेकिन सेवेंटी थाउजेंड का क्या कंसीडर करना था? तो देखो लिखा है रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए कंसीडर करना है, है ना, लिखा है। तो यहाँ पर लिखा होने के कारण आपको ये पूरा सेवेंटी थाउजेंड कंसीडर करना है। अगर नहीं लिखा होता तो सेवेंटी थाउजेंड कंसीडर नहीं करते, सेवेंटी थाउजेंड यहाँ पर कंसीडर करेंगे। और कमीशन जो है ना, कमीशन वो फिक्स कमीशन था। देखो आपको हर महीने फिक्स मिल रहा था बारह सौ पचास रुपये। हर महीने जो रेगुलर कमीशन मिलता है वो फिक्स कमीशन होता है, वो कंसीडर नहीं करते हम यहाँ पर। हमें कमीशन कैसा कंसीडर करना है, जो बेस्ड ऑन टर्नओवर हो या तो सेल्स हो। आपको बोला होगा कि आपने पाँच लाख का बेचा है तो उसके ऊपर दस परसेंट कमीशन मिलेगा, आपने जितना बेचा उसके ऊपर परसेंटेज के हिसाब से कमीशन मिलेगा, वही कमीशन कंसीडर करना है। फिक्स कमीशन यहाँ पर कंसीडर नहीं करना है। तो फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पर आपका आंसर आएगा और ये फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड का यहाँ पर टेन परसेंट करना है, मतलब फोर्टी टू थाउजेंड। अब एटी फोर थाउजेंड में फोर्टी टू थाउजेंड अगर आप लेस करते हो ना तो वापस फोर्टी टू थाउजेंड ही बचेगा। और यहाँ पर फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड का आपको फिफ्टी परसेंट करना है, तो फिफ्टी परसेंट करोगे तो टू लाख टेन थाउजेंड आने वाला। अब ये तीनों में से आपको क्या करना है, तो तीनों में से जो लेस अमाउंट है ना वो एग्जेम्प्ट होती है, लेस अमाउंट एग्जेम्प्ट। तो कितनी अमाउंट एग्जेम्प्ट होगी, फोर्टी टू थाउजेंड एग्जेम्प्ट होगी, मतलब फोर्टी टू थाउजेंड पर ये टैक्स नहीं भरेगा। उसको कितना अलाउंसेस मिला था, तो एटी फोर थाउजेंड का अलाउंसेस मिला था। हाउस रेंट अलाउंसेस जो मिला वो एटी फोर थाउजेंड का मिला था, लेकिन यहाँ पर फोर्टी टू थाउजेंड एग्जेम्प्ट हो गया उसका। क्या हो गया यहाँ पर, एग्जेम्प्ट हो गया। ओके, तो एग्जेम्प्ट हो जाने के बाद यहाँ पर जो बचने वाला है दूसरा फोर्टी टू थाउजेंड उसके ऊपर ही वो टैक्स भरेगा। ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर कंप्लीट हो गया।
तो इसके लिए आपको नोट देखनी पड़ेगी इसकी कैलकुलेशन के लिए, ठीक है। हाउस रेंट अलाउंसेस है और एक हाउस आता है, ठीक है, दोनों पॉइंट अलग अलग होते हैं। एक तो होता है बी ए बी सी वाला पॉइंट, वो तब होता है जब कंपनी ने आपको रहने के लिए फ्लैट दे दिया हो, घर दे दिया हो तब। यहाँ पर तो आपको भाड़ा दे रही कंपनी, आप आप घर तो आप खुद का मतलब भाड़े पे ढूंढ के रहते हो, वो वो वाला केस है यहाँ पर। हाउस रेंट अलाउंसेस के बाद आपको बोला हाउस के अंदर सर्वेंट रखा है, मतलब नौकर, उसकी सैलरी आपका एम्प्लॉयर पे कर रहा है, मतलब आपका बॉस, 14,400, तो वो सीधा सीधा टैक्सेबल, वो डायरेक्ट टैक्सेबल है कि आपके घर के नौकर को सैलरी आप नहीं पे कर रहे हो, आपकी कंपनी पे कर रही है, तो यहाँ पर टैक्सेबल हो जाएगा। Servant salary paid by employer, तो सर्वेंट को जो सैलरी है वो आप नहीं, आपकी कंपनी के जो एम्प्लॉयर है, आपका जो बॉस है वो पे कर रहा है, तो वो आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा। Payment made by the employer for the free supply of gas electricity provide for the personal use sixty two five hundred. लो, आपके घर का जो गैस है और इलेक्ट्रिसिटी है वो भी कंपनी फ्री में सप्लाई कर रही है आपको sixty two five sorry five zero का, सिक्सटी टू फाइव जीरो का, तो ये तो आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा क्योंकि आपको मतलब फैसिलिटी मिल रही है एक तरीके से। तो यहाँ पर हो जाएगा फ्री गैस एंड इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या लिखा है, concessional lunch facility provide during the office hour. देखो ऑफिस के टाइम के दौरान आपको कंपनी ने पर डिश सौ रुपए का खाना खिलाया 200 दिन तक, और ये सारा खर्चा कंपनी ने बॉन्ड किया है, मतलब कंपनी ने बोला कि हम उठा देंगे, मतलब आपने सौ रुपए की डिश 200 दिन तक खाई, ठीक है, 200 दिन तक खाते रहे बस। तो यहाँ पर कितना हो गया, 20,000, ठीक है। कंपनी ने आपको कितना मतलब एक्सपेंस किया आपके पीछे खाना बनाने खिलाने के पीछे, तो यहाँ पर लिख देंगे दसवां पॉइंट में लंच फैसिलिटी।
200 दिन खाना खिलाया, एक दिन का 100 रुपये, 20,000 का खर्चा उठाया कंपनी ने। आपको पता है यहां पर एग्जेम्पशन कितना मिलता है? यहां पर एग्जेम्पशन मिलता है 200 दिन का, एक दिन का 50 रुपए का एग्जेम्पशन होता है। एक बार खाना खिलाया 50 रुपये माइनस एक दिन का, पर मील होता है। पर मील मतलब एक दिन का नहीं होता वैसे तो, जो आपको लंच फैसिलिटी प्रोवाइड की, वैसे लंच तो एक ही बार लोगे ना, कोई दो बार थोड़ी लंच लेते हैं, ठीक है। देखो इतना भी यहाँ पर अजम्पशन ऐसे नहीं लेते जाने का कि मतलब उसने एक दिन में दो बार खाना खाया, वो बस सब उसके अंदर आ गया, 200 दिन के अंदर सब आ गया यहाँ पर। Token amount 30 rupees, token amount मतलब कंपनी ने उसको 100 रुपए का खाना खिलाया, बदले में 30 रुपए मांग लिए थे, उसकी सैलरी से डिडक्ट किया था। देखो डिडक्ट फ्रॉम his salary, मतलब यहाँ पर 200 दिन में से 30 रुपीज मतलब कंपनी ने मांग भी लिए थे, मतलब यहाँ पर एग्जेम्प्ट अमाउंट में से आपके पास रिकवरी भी कुछ हुई थी। 200 दिन 30 रुपीज माइनस 6000 और माइनस, आपको सिर्फ 4000 का फायदा हुआ, वो 4000 आपके लिए टैक्सेबल हो गया, ठीक है, कंप्लीट। बस नियम याद रखना है और उसको अप्लाई करना है और कुछ नहीं करना, ठीक है। नियम याद रखना और उसको अप्लाई करना और कुछ नहीं करना। चलो, the employer has provide a car with driver. अच्छा देखो कार वाला फिर से आया, और कार वाला आएगा ही एग्जाम में 100%, उसके बिना तो क्वेश्चन पूछा नहीं होगा। कार, हाउस वो तो कंफर्म है, हाउस नहीं होगा तो हाउस रेंट अलाउंसेस होगा, और हाउस रेंट अलाउंसेस नहीं होगा तो हाउस दिया होगा, कहीं ना कहीं तो आपको ये पॉइंट करना पड़ेगा। तो कंपनी ने देखो यहाँ पर क्या लिखा है, employer has provide a car, मतलब कंपनी ने उसको एक कार प्रोवाइड की है with driver, all expenses and maintenance are borne by the employee. देखो ये वर्ड ध्यान रखना, ये वर्ड ध्यान रखना, एम्प्लॉई मतलब जो ये नाम कौन है, इस आदमी का नाम क्या था, हाँ भाई महेश भाई था। तो महेश भाई ने ही खर्चा किया था। कंपनी ने बोला भाई देखो कार हम दे रहे हैं, ड्राइवर हम दे रहे हैं, ठीक है, बाकी का खर्चा तू जान लेना, ठीक है। बाकी का मतलब कार के अंदर पेट्रोल, डीजल और जो भी मतलब उसको रिपेयर करवाना है, जो रेगुलर मंथ, मंथली जो एक्सपेंस होते हैं रिपेयरिंग या तो जो भी एक्सपेंस है वो सब तो मतलब उसको महेश भाई को करना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि आगे ऑफिस मतलब कार जो यूज करने वाले ना वो ऑफिस और प्राइवेट दोनों के लिए यूज करेंगे, और कार का जो इंजन है वो 1.4 सीसी का इंजन है। 1.4 सीसी, हमारा क्राइटेरिया 1.6 सीसी का है, अगर उससे कम होता है तो मतलब ये स्मॉल कार है। 1.6 सीसी से कम है तो डेट मीन्स के स्मॉल कार है। अब देखो यहाँ पर कैसे देखना है, यहाँ पर कैसे देखना है, वापस ये चार्ट पे आ जाते हैं। देखो कंपनी ने कार दी है, ओके, खर्चा कौन कर रहा है, कंपनी कर रही है या एम्प्लॉय कर रहा है, तो एम्प्लॉय कर रहा है, ओके। कार कौन से यूज के लिए है, तो कार दोनों पर्पस के लिए, ऑफिस और पार्टली ऑफिस और पार्टली पर्सनल, ऐसा बोला है। तो ये आपका आंसर आया यहाँ पर। कार की इंजन की कैपेसिटी है ना 1.4 की है, ऐसा बोला, तो 1.4 की है मतलब ये लगेगा, और ये लगा मतलब आपको 600 रुपये पर मंथ का एक्सपेंसेस लगेगा, और 600 रुपये पर मंथ का आपको टैक्सेबल होगा। अगर ड्राइवर दिया है तो 900 जोड़ देना पड़ेगा, तो 600 प्लस 900 मतलब 1500 रुपये महीने का आपको लगने वाला है टैक्सेबल महीने का। तो इसको तो साल का कितना लगने वाला है कार, देखो 1500 इंटू बारह कर दो, 1500 इंटू बारह कितना आने वाला है, 18,000। बस बात खत्म हो गई, ठीक है। चलो बारहवां क्वेश्चन पे आते हैं। बारहवें पॉइंट पे देखो क्या लिखा है, company contribute to recognise provident fund. Okay, recognise provident fund में कंपनी कंट्रीब्यूट कर रही है, कितना पैसा कंपनी कंट्रीब्यूट कर रही है, 63,000। और हमें यही देखना है कंपनी ने कितना कंट्रीब्यूट किया, ठीक है। वो महेश भाई कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है उसका कोई लेना देना नहीं, ठीक है, वो महेश भाई जाने, हमें तो कंपनी ने उसको क्या दिया वो देखना है, ठीक है। टैक्सेबल क्या होता है, कंपनी ने उसको कितने फैसिलिटी दी, कितना मतलब पैसा दिया, कितना मतलब बेनिफिट दिया वो। तो मतलब यहां पर contribution in recognise provident fund, उसमें से आपको एग्जम्पशन कितना मिलता है।
बोलो कितना एग्जेम्पशन मिलेगा? आपको पता है सैलरी का 12% एग्जेम्पशन मिलता है, आपको पता है सैलरी का 12%। लेकिन सैलरी का मतलब क्या होता है यहाँ पर? सैलरी का मतलब ये होता है कि डियरनेस अलाउंसेस के साथ लेना होता है सैलरी को, अगर डियरनेस अलाउंसेस रिटायरमेंट का पार्ट है तो। और यहाँ पर थी भी रिटायरमेंट का पार्ट, क्योंकि हमने ऊपर एक क्वेश्चन किया था ना टॉपिक, उसके अंदर ही कर लिया था, रिटायरमेंट का पार्ट था यहाँ पर, यहाँ पर रिटायरमेंट का पार्ट था। तो 35 और 70 को ऐड कर देंगे हम, यहाँ पर 35 और 70 को हम ऐड कर देंगे और फिर उसका 12% करेंगे और 50,400 आएगा। और ये 50,400 को आप लेस कर दोगे, 12,600 आंसर आ जाएगा। ओके, तो ये आपका हो गया एक और टॉपिक। आगे बढ़ते हैं। देखो रूल्स याद होता है ना तो क्वेश्चन फटाफट निकलेंगे, बस you rules में ही थोड़ी मेहनत करनी है, क्वेश्चन के पीछे मेहनत नहीं करनी। क्वेश्चन तो मतलब आपको रूल्स आते हैं तो क्वेश्चन अपने आप आ जाते हैं। यहाँ पर लिखा क्या है, interest credited to recognise provident fund 10.5% और 23,100 रुपये का इंटरेस्ट मिला आपको, 23,100 रुपये इंटरेस्ट मिला है रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड के पर, मतलब interest on recognise provident fund 23,100 रुपये का इंटरेस्ट मिला। और वो कौन से हिसाब से मिला आपको पता है, 10.5 के हिसाब से मिला है। अब यहाँ पर आपको ये देखना है कि एग्जेम्पशन कितना होता है, तो यहाँ पर एग्जेम्पशन की अमाउंट है साढ़े नौ परसेंट, नाइन पॉइंट फाइव परसेंट। तो आपको ये देखना है 10.5% के हिसाब से अगर आपको 2300 मिलता है तो 9.5% के हिसाब से आपको कितना इंटरेस्ट होना चाहिए जो कि एग्जेम्प्ट है। तो आप उसको कर सकते हो बीस नौ सौ, ये आप लेस कर दोगे बीस नौ सौ को तो जो रिमेनिंग अमाउंट रह जाती है वो आपको टैक्सेबल हो जाती है, सीधा सीधा है 2200 रुपये टैक्सेबल हो जाएगी। ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर इस तरीके से क्वेश्चन में रहेगा। तो देखो आपने अभी तक बहुत सारे क्वेश्चन कर भी लिए, 4-5 क्वेश्चन हमने किए, लगभग सभी क्वेश्चन में एक पॉइंट तो कंफर्म है कि आते ही आते हैं, मतलब कुछ कुछ पॉइंट तो कंफर्म है आते हैं। तो बस आपको उस पॉइंट पे ही ज़्यादा फोकस रखना है और उसको 100% कंप्लीट करो, क्योंकि बाकी के चीज़ों पे यहाँ पर इतना है नहीं कि जो पूछते हैं आपको। ठीक है, बेसिक बेसिक सी चीज़ है जो आपको याद रखनी है और ये आप दस, पाँच दस क्वेश्चन करके पूरा याद रख सकते हो, उसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है।
प्रोफेशनल टैक्स जो है, प्रोफेशनल टैक्स है वो पेड कर रहा है एम्प्लॉय, एम्प्लॉय पे कर रहा है, ओके, दो सौ रुपये महीने का, ठीक है, एम्प्लॉय पे कर रहा है तो कोई बात नहीं, एम्प्लॉय का मतलब कौन हो जाएगा, ये महेश भाई पे कर रहा है। अब महेश भाई खुद टैक्स पे कर रहे हैं और वो कहाँ पर आना चाहिए, तो देखो प्रोफेशनल टैक्स जो है वो यहाँ पर आएगा। पहले तो इसका टोटल करना पड़ेगा और फिर यहाँ पर आना चाहिए प्रोफेशनल टैक्स, और एक होता है स्टैंडर्ड डिडक्शन। ओके, तो प्रोफेशनल टैक्स महीने का दो सौ था, तो दो सौ इंटू बारह करोगे ना तो चौबीस हजार आ जाएगा, सॉरी चौबीस सौ आएगा, चौबीस हजार नहीं, चौबीस सौ, चौबीस सौ आएगा। और आपको पता है पचास हजार तो आपको माइनस करना ही करना है, ठीक है ना, पचास तो माइनस करना ही करना है आपको। चलो टोटल करो सभी अमाउंट को कि भाई इनको पूरे साल कितनी अमाउंट पे टैक्स भरना पड़ेगा। तो यहाँ पर टोटल फाइनली जो आ रहा है वो कितना आ रहा है आपका, किया सबने टोटल? तो देखो मेरा तो आ रहा है यहाँ पर five five four four five zero, ठीक है, और यहाँ पर चौबीस सौ माइनस करो और पचास हजार माइनस करो तो डेट मीन्स के बहुत अच्छा आंसर आ रहा है यहाँ पर पचास बीस पचास, और ये आ गया टैक्सेबल सैलरी, और इसको बोलते हैं ग्रॉस सैलरी। ओके कंप्लीट। तो ये तरीके से आपको क्वेश्चन करना है। अब थोड़ी बात कर लेते हैं वो डिडक्शन वाले टॉपिक की। अब आपको पता है सरकार जो है ना अपनी अपनी जो इंडियन गवर्नमेंट है उसने टैक्स लोगों को बचाने के भी ऑप्शन दिए। ऐसा नहीं कि मतलब लोगों को टैक्स लेना ही लेना है। जैसे ये आदमी है, कौन है, महेश भाई, उसने कितना इन्वेस्ट किया, मतलब उसने कितना पैसा कमाया पूरे साल में, पाँच लाख दो हजार पचास रुपये उसने कमाए। लेकिन महेश भाई जो है ना वो कहीं ना कहीं पैसा इन्वेस्ट भी करता होगा। अब ये आपको पूरी बात जानने की ज़रूरत नहीं क्योंकि आपके सिलेबस में इतना है नहीं, वो उसके लिए मैं अलग से एक बैच ले लूँगा तब मैं आपको समझा दूंगा। आपको पता है एटी सी करके एक सेक्शन है जिसको डिडक्शन की सेक्शन बोलते हैं।
अब ये सेक्शन में टोटल 22-23 पॉइंट लिखे हैं। कितने? 22-23 पॉइंट लिखे हैं टोटल, 23, 24 ऐसे कुछ पॉइंट लिखे। अब ये 23 पॉइंट अगर आप पढ़ते हो ना, जनरली 23 पॉइंट तो मिनिमम लिखे हैं। अगर ये 23 पॉइंट पढ़ते हो ना तो वहां पर ऐसे लिखा है कि अगर ये 23 पॉइंटों में अगर आप पैसे इन्वेस्ट करते हो, ठीक है, तो आपको गवर्नमेंट जो है ना वो उतना अमाउंट का डिडक्शन दे देगी, उतना अमाउंट का क्या दे देगी, डिडक्शन दे देगी। तो उसमें पता है कौन से कौन से पॉइंट है? देखो पहला पॉइंट उसमें ये है कि अगर कोई आदमी की एलआईसी है, यस, इस आदमी ने एलआईसी में प्रीमियम भरा है, जब जैसे आप सबकी भी एलआईसी तो होगी ना, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम तो आप भरते होंगे, तो वो एक तरीके से आपका गिना जाएगा डिडक्शन के तौर पर। दूसरा, अगर आप नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में पैसा इन्वेस्ट करते हो एनएससी में, तो यहां पर देखो एनएससी नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में इश्यू कर रहे हो आप पैसा, कितना पर, कितना भर रहे हो पैसा, 45,000। फिर उसने फिक्स डिपॉजिट में इन्वेस्ट किया है कि एसबीआई की, लेकिन उसने गलती ये कर दी है 3 साल का है, 3 साल का होता है तो यहाँ पर डिडक्शन नहीं मिलता, 5 साल के लिए पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता है, 5 साल के लिए पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता है, तो यहाँ पर ये 1 लाख का डिडक्शन उसको नहीं मिलेगा। और एक और चीज तीसरे नंबर की, रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में पैसा इन्वेस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये महेश भाई? तो यस कर रहा है। देखो कहां पर, ये रहा 42,000 मिला, ही, ही हैज कंट्रीब्यूट 42,000 रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड। तो वो यहां पर कंसीडर किया जाता है कि 42,000 जो है ना वो उसने रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में पैसा इन्वेस्ट किया, तो इतना पैसे का टोटल होगा और आपको टोटल करना है तो कितना आ रहा है, एक सेकेंड, 1,27,000 आ रहा है। तो आपका जो सैलरी आया ना उसमें से इतना पैसा और माइनस करना है और फिर बाद में जो अमाउंट आएगी उसके ऊपर टैक्स भरना है। बात समझे? ये होता है। ये सरकार आपको अलग से बेनिफिट देती है कि यहां पर आप पैसा इन्वेस्ट करो, मतलब सरकार चाहती है कि एलआईसी लो सब, ठीक है, जरूरत आने पे काम लगेगी। नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट होता है, मतलब आप एक तरीके से गवर्नमेंट की स्कीम होती है, वहां पर पैसा इन्वेस्ट करो। रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में पैसा इन्वेस्ट करो ताकि आपको जब रिटायर होने के बाद वो पैसा मिले तो काम आए। तो वो सब चीज़ों पर टैक्स का डिडक्शन हो रहा है, मतलब आप जितना कमा रहे हो उतने में से लेस हो जाएगा इतना अमाउंट। अब देखो यहाँ पर एक चीज जरूरी है, यहाँ पर मैक्सिमम पता है कितना डिडक्शन मिलता है? मैक्सिमम 1,50,000 मिलता है। कितना मिलता है?
एक लाख पचास हजार। मतलब अगर आपने ज्यादा पैसा इन्वेस्ट किया है, चलो सब कुछ मिला के एक लाख साठ हजार इन्वेस्ट कर दिया, वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, तो क्या वन सिक्सटी लेस होगा आपकी सैलरी में से? नहीं, आपको वन फिफ्टी ही लेस करना है मैक्सिमम, ठीक है। लेकिन यहां पर तो प्रॉब्लम नहीं है, वन ट्वेंटी सेवन है तो आपको मतलब ठीक है। इसीलिए तो बोलते हैं, देखो आपको पता है इंडिया में इनकम टैक्स के ऊपर अभी इस साल अगर बात करें तो ये आदमी जो है पाँच लाख बीस हजार पचास रुपये कमा रहा है। अगर देखो ये सब चीज मैंने नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, आपका क्वेश्चन कब का फिनिश हो गया। अब मैं ये जो चीज बता रहा हूँ वो एक्स्ट्रा बता रहा हूँ। आपको अगर देखना है कि ये कितना टैक्स भरता है तो देखो पाँच लाख बीस दो हजार पचास रुपये ये उसने कमाया सैलरी के तौर पे, उसमें से एक लाख सत्ताईस हजार का उसको एटी सी का डिडक्शन मिल जाएगा और जो बच गया ना उसके ऊपर टैक्स भरेगा three lakh seventy five zero fifty पर। और आपको पता है ना कि दो लाख पचास हजार तक तो टैक्स लगता ही नहीं है किसी को, और दो लाख पचास हजार से अगर आपकी इनकम बढ़ती है पाँच लाख तक तो आपको पाँच परसेंट टैक्स भरना पड़ता है। कितना परसेंट? पाँच परसेंट। तो ये आदमी की इनकम दो लाख पचास हजार से बढ़ के कितनी हो रही है? तीन लाख पचहत्तर हजार पचास रुपये। तो इसको टैक्स कितना भरना पड़ेगा? इसको टैक्स कितना भरना पड़ेगा? देखो मैं बताता हूं, इस हिसाब से कैलकुलेशन होती है। इसका कितना परसेंट होता है? पाँच परसेंट। तो इसका पाँच परसेंट मतलब क्या आने वाला है? Sixty two five two point five आ रहा है, तो इसको राउंड ऑफ कर लो आप, सिक्स टू फाइव थ्री कर लो। अब आपको पता है कि अगर आपका टैक्स जो है ना वो बारह हज़ार पाँच सौ तक एग्जेम्प्ट होता है, मतलब आपको अगर बारह हज़ार पाँच सौ तक का टैक्स आता है ना तो टैक्स भरने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। उसको बोलते हैं रिबेट, रिबेट बोलते हैं। तो यहाँ पर बारह हज़ार पाँच सौ तक का टैक्स आया तो भरने की ज़रूरत ही नहीं है, तो इसका तो बारह पाँच सौ से कम है, तो ये आदमी टैक्स भरेगा तो नहीं, नील, एक भी रुपए टैक्स भरने की ज़रूरत नहीं है। मतलब पाँच लाख कमा के भी आप टैक्स नहीं भर सकते हो, ऐसा पोजीशन आप बना सकते हो, ठीक है। लेकिन उसके लिए सब कुछ जानना जरूरी है, ठीक है। ये मैंने आपको एक्स्ट्रा बताया, ठीक है, ये मैंने आपको एक्स्ट्रा बताया। इसको आपको क्वेश्चन के अंदर नहीं पूछते, आपको इसको क्वेश्चन के अंदर नहीं करना है, ये तो मैंने आपको अपने एक्स्ट्रा तरीके से बता दिया, ठीक है। चलो।